Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी एलर्जी की दवाओं के बारे में कि जो अलग अलग एलर्जिक रिएक्शंस जैसे कि स्किन के ऊपर खुजली होना, स्किन या फिर आपकी जो त्वचा है वो लाल हो जाना या फिर छींक आना बार बार, खांसी आना, आंखों से पानी आना या फिर आपके होठ के ऊपर सूजन आना, जीभ, आँखें या फिर चेहरे के ऊपर जो सूजन आ जाती है, तो जो एलर्जिक सिम्टम्स होते हैं उसको ठीक करने के लिए कौन सी ऐसी पांच दवाइयाँ है कि जो सबसे अच्छी कही जाती है एलर्जी के लिए, तो उसके डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानेंगे कि उनके DOSE क्या होते हैं और SIDE EFFECTS क्या होते हैं और कौन से वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस रहेंगे और ये मेडिकेशंस को यूज़ करने पड़ते हैं। Expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में और फिर जो दवाइयाँ यूज़ होती है उनके DOSE क्या होंगे, SIDE EFFECTS क्या होंगे, वार्निंग क्या रहेंगी और, और कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या रहेंगे, वो सीखिए सरल भाषा में एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। तो Android user Android app download करें, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर ये वाला हमारा व्हाट्सएप नंबर और nine zero one six three one two zero two zero पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। साथ ही हमारा सेकंड चैनल जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्शंस को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और वहाँ पे देखिए अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को, वो भी अच्छी फीचर क्वालिटी के साथ और PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो अब समझते हैं एलर्जी के में यूज़ होने वाली सबसे अच्छी पांच दवाइयों के बारे में। तो एलर्जी मतलब कि जो हमारी बॉडी जो रिएक्ट करती है किसी भी एलर्जन के सामने और उसके कारण जो अलग अलग एलर्जिक सिम्टम्स डेवलप हो जाते हैं, जैसे कि कोई भी फॉरेन सब्सटेंस है उसके कांटेक्ट में जब आप आते हैं तो उसके कारण एलर्जिक रिएक्शंस देखने को मिलती है इस बॉडी के ऊपर, जैसे कि होठ, जीभ या फिर आपके आँखों या फिर चेहरे के ऊपर सूजन देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आप देखो कि ये जो ऊपर के जो डायग्राम्स है उसमें ये सब देखा गया कि सूजन दिखाई गई है, फिर आंखों से पानी आना, फिर छींक आना, खांसी, लाल त्वचा हो जाना या फिर आपको खुजली होना, कुछ केसेस में लोगों को दस्त भी हो जाते हैं, डिजीनेस मतलब कि नींद आती रहती है, ब्रीथिंग करने में प्रॉब्लम होता है, पेट में दर्द होता है और नोजिया वॉमिटिंग जैसा वो फील करते। तो ये जो एलर्जी के सिम्टम्स में और सबसे अच्छी पांच कौन सी दवाइयाँ हैं तो अब यहाँ पे जानते हैं। तो और नंबर वन पे रहेगा Pheniramine maleate रहेगा कि जिसको हम Avil कहते हैं, और Avil के नाम से वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। सेकंड है Levo cetirizine या फिर और सेट्रिजिन करके जो मेडिसिन आती है। नंबर तीन पे हम देखें तो वो रहेगा Montelukast sodium. नंबर चार है chlorpheniramine maleate की, जिसको शॉर्ट में हम सी पी एम कहते हैं। और जो पांचवा हम ऑप्शन देखें तो वो है Fexofenadine. तो शुरुआत करते हैं Pheniramine maleate से कि जो एक H1-Antagonists या फिर Antihistamine drug है और ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर एंटी एलर्जिक ड्रग है। Avil के DOSE के बारे में हम समझे तो वो रहता है 25 से लेकर 50 मिलीग्राम ओरली टैबलेट के तौर पे आप खाते हैं पर डे। मतलब कि समझे कि आप ये 25 एम जी का और टैबलेट यूज़ कर रहे हैं तो वो टैबलेट जो है वो आप दिन में दो बार खा सकते हैं कि एक टैबलेट जो है वो आप मॉर्निंग में खाते हैं और दूसरा जो टैबलेट है वो आप रात में लेते हैं। तो इस तरह से मैक्सिमम 50 मिलीग्राम जितना DOSE ये Avil के टैबलेट्स का जो है वो आप ले सकते हैं। उसका इंजेक्शन भी अवेलेबल होते हैं कि जो सेम टैबलेट की तरह ही काम करता है कि जो इंजेक्शन इंट्रामस्कुलरली पेशेंट को दिया जाता है या फिर वेन के अंदर जो है वो इंजेक्शन के तौर पे दिया जाता है। सेकंड मेडिसिन के बारे में जाने तो उसमें दो ऑप्शन है, Levo cetirizine का या फिर Cetirizine का। तो दोनों Antihistamine drug है पर दोनों के DOSE अलग अलग है। और Levo cetirizine के DOSE के बारे में हम जाने तो ये रहेगा पाँच एम जी पर डे, मतलब कि ये जो टैबलेट है वो दिन में एक ही आपको खानी है कि ऐसा रहेगा कि वन टैबलेट पर डे के हिसाब से पेशेंट जो है वो उसको यूज़ करते हैं। और सेकंड Cetirizine की हम बात करें तो वो वो भी एंटीहिस्टामाइन है और उसका DOSE रहता है 10 मिलीग्राम पर डे। अगर आपको 5 मिलीग्राम की टैबलेट अवेलेबल होती है तो वो दिन में दो खा सकते हैं और 10 मिलीग्राम का टैबलेट है तो वो दिन में एक बार। तो ये जो टैबलेट है 10 एम जी की, तो ये टैबलेट ली जाती है पर डे, वन टैबलेट जो है वो ली जाएगी पर डे। तो इस तरह से, और अगर समझो कि आपको ये पाँच मिलीग्राम वाला टैबलेट मिला है तो वो दिन में और जो है वो आप दो बार ले सकते हैं। तो ये Cetirizine और ये और Levo cetirizine दोनों में डिफरेंस सिर्फ DOSE का है। आगे समझते हैं तीसरा मेडिकेशन की जिसको मॉन्टेलुकास्ट हम कहते हैं, तो वो ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट क्लास के मेडिकेशन है और उसका DOSE रहता है 10 मिलीग्राम वन डे, मतलब कि एक टैबलेट दिन में एक बार। तो यहाँ पे आप देखो मॉन्टेप करके उसका ये मार्केटेड फॉर्मुलेशन है और 10 मिलीग्राम के ये टैबलेट आप देख सकते हैं। और ये जो है वो मॉन्स्टार करके, सॉरी मॉन्टेर करके आप यहाँ पे उसके टैबलेट्स देख रहे हैं 10 मिलीग्राम के। तो ये टैबलेट इस तरह से रहेगा और वन ज़ीरो ज़ीरो, मतलब कि सिर्फ एक ही टैबलेट लेनी है पर डे।
वीडियो के बीच में मैं आपको बता दूं कि हमारे जो सेकंड चैनल है उसको ज़रूर से सब्सक्राइब करें और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जिसका नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सेंट। वहाँ पे आप अलग अलग हॉलीवुड की मूवीज़ को अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ देख पाएंगे, वो भी और हिंदी में एक्सप्लेन की हुई उसकी स्टोरी के साथ, अच्छी पिक्चर क्वालिटी के साथ। आगे समझे चौथा मेडिकेशन की जिसका नाम है chlorpheniramine maleate और पॉपुलर हम उसको सीपीएम के नाम से जानते हैं, तो वो भी एक एंटीहिस्टामाइन है और उसका जो DOSE रहता है दो से लेकर चार मिलीग्राम पर डे। मतलब कि आपके पास दो मिलीग्राम की टैबलेट है तो दो मिलीग्राम की जो टैबलेट है वो पेशेंट जो वो दिन में दो बार ले सकता है कि वन ज़ीरो वन के तौर पे। और अगर ये चार मिलीग्राम की टैबलेट आप यूज़ कर रहे हैं तो वो टैबलेट जो है वो आप दिन में एक खाएंगे। तो इस तरह से उसका ये जो DOSE बनता है। और बच्चों के लिए देखें तो पॉइंट वन मिलीग्राम पर किलोग्राम के DOSE के तौर पे ये जो है वो बच्चों के लिए यूज़ किया जाता है। पांचवा ऑप्शन है और Fexofenadine का कि वो भी एक सबसे बेस्ट एंटी एलर्जिक ड्रग है, तो वो भी एक Antihistamine drug है और उसका जो DOSE रहता है 120 से लेकर 180 मिलीग्राम ओरली पर डे। तो समझो कि आप ये एलेग्रा करके आप यूज़ करते हैं कि जो सनोफी का ये प्रोडक्ट है बहुत ही फेमस मेडिकेशन है, तो ये 120 मिलीग्राम में है, तो ये जो टैबलेट है वो आप वंस डे लेंगे कि मतलब कि वन टैबलेट आप यूज़ करेंगे पर डे के हिसाब से। उसी तरह से आप समझो कि वन एटी एम जी का आपके पास अवेलेबल होता है तो वो टैबलेट भी आप उसी तरह से यूज़ करेंगे, वन टैबलेट पर डे के तौर पे उसको यूज़ करेंगे। आगे जानते हैं और ये मेडिकेशंस के कुछ SIDE EFFECTS. तो ये मेडिकेशंस लेने के बाद आपको ड्राउसीनेस या फिर डिजीनेस जैसा फील होगा, मतलब कि आपको नींद आएगी, ये एक साइड इफ़ेक्ट इनकी डेवलप होती है। फिर ड्राई माउथ या फिर ड्राई नोज़ या फिर ड्राई थ्रॉट, मतलब कि आपके बॉडी के अंदर जो सलाइवा होती है उसका जो सिक्रेशन है कि जो सलाइवा जो हमारे ओरल कैविटी के अंदर बनती है तो उसका सिक्रेशन कम होने के कारण आप ऐसा फील करें कि आपका माउथ जो है वो ड्राई हो रहा है, बार बार आपको पानी पीने का मन होगा, प्यास लगेगी, तो ऐसे कुछ सिम्टम्स जो है वो डेवलप होते हैं एज एलर्जिक रिएक्शंस। फिर जो साइड इफ़ेक्ट डेवलप होती है दूसरी, जो सिर दर्द हो सकता है, स्टमक अपसेट हो सकता है, कुछ लोगों को कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, ब्रीथिंग करने में कुछ लोगों को डिफ़िकल्टी होती है कि अगर उनको एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप होते हैं ये मेडिसिन से, या फिर सोने में जो है वो दिक्कत आती है कई बार। और दूसरी साइड इफ़ेक्ट अगर इससे ज़्यादा आपको कुछ डेवलप होती है तो तुरंत आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को कांटेक्ट करके मेडिसिन जो है वो चेंज करनी चाहिए। आगे जानते हैं कुछ ऐसे बेस्ट एलर्जी के मेडिकेशंस की जो सिर्फ और सिर्फ स्किन एलर्जी के लिए यूज़ किए जाते हैं, कि जो लगाई जाते हैं। तो लोशन के अंदर आप कैलेड्रिल का लोशन आपकी फर्स्ट चॉइस रहेगी कि अगर आपको स्किन के रिलेटेड एलर्जी हो रही है तो उसके लिए जो BEST MEDICINE है वो कैलेड्रिल लोशन है। अगर ये अवेलेबल नहीं होता तो आप कैलोमाइन करके जो लोशन आता है वो लगा सकते हैं। फिर लैक्टोकैलेमाइन भी यूज़ किया जाता है, या फिर जो बच्चों के लिए हिमालय का जो ये सूदिंग कैलेमाइन बेबी लोशन आता है वो यूज़ किया जाता है। फिर क्रीम्स की हम बात करें तो ये जो आप क्रीम यहाँ पे देख रहे हैं डर्मिकैम ओसी करके, जो अल्केम लेबोरेटरीज उसको बनाते हैं, जो कि एंटी फंगल एंटी माइक्रोबियल के तौर पे काम करती है। और अगर स्किन के ऊपर एलर्जी होती है तो उसमें भी वो यूज़फुल साबित होती है। फिर डर्मिकैम ओसी प्लस करके आता है, बैटनोवेट आती है और बेटनोवेट एन एन सी, तो ये भी एक आपके पास ऑप्शन रहते हैं और स्किन के ऊपर अगर कोई एलर्जिक रिएक्शंस होते तो उसको ठीक करने के लिए। तो मेडिसिन कोर्स में सीखे अलग अलग दवाइयों के बारे में, उनके DOSE के बारे में, उनके side effect, warning and contraindications को एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में और सरल भाषा के अंदर PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, आईफोन यूज़र ऐप स्टोर से, या फिर 9016312020 पे आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, या फिर डायरेक्टली डाउनलोड करें ऐप, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.